नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में 2 जून का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का current affairs बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे शुरू में यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज के इस वीडियो का हमारा जो सेशन है किस प्रकार से रहने वाला है। तो सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का current affairs यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कल का जो हमने मध्य प्रदेश का current affairs देखा था उसका रिवीजन करेंगे। उसके बाद प्रीवियस मंथ का जो मध्य प्रदेश का current affairs है उसका कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। और सबसे लास्ट में कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बताएंगे और एक नया क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी से पूछा जाएगा। तो साथियों इस प्रकार से हमारा आज का मध्य प्रदेश के current affairs का सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर जून माह के कुछ दिवस जो है हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक नया मंथ है जून जो है हमारा यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। तो जून माह में हम कौन-कौन से दिवस और कब मनाएंगे तो वह जो है हम यहाँ पर पूरे मंथ इन्हीं को पढ़ेंगे, ताकि जो है हमें यहाँ पर अच्छे से याद हो जाए कि जून में इस दिन यह दिवस जो है हम यहाँ पर मनाते हैं। तो चलिए यह देख लेते हैं। सबसे पहले अगर यहाँ पर हम बात करें कि हमारा एक जून को कौन सा दिवस मनाते हैं तो विश्व दुग्ध दिवस एक जून को हमारे द्वारा मनाया जाता है। वहीं अगर हम यहाँ पर बात करते हैं दो जून की कि दो जून को जो है कौन सा दिवस हम मनाते हैं, तो दो जून को हमारे द्वारा यहाँ पर तेलंगाना गठन दिवस जो है मनाया जाता है। तीन जून की अगर यहाँ पर हम बात करें तो विश्व साइकिल दिवस हम मनाते हैं। चार जून की यहाँ पर हम बात करें तो मासूम बच्चों की अंतर्राष्ट्रीय पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है हमारे द्वारा चार जून को यहाँ पर मनाया जाता है। पांच जून की बात करें तो विश्व पर्यावरण दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हम जो है पांच जून को यहाँ पर मनाते हैं। सात मई की अगर यहाँ पर बात करें तो सॉरी सात जून की बात करें तो सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। और आठ जून को विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस, वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे जो है हम आठ जून को मनाते हैं। वहीं कुछ और डेज यहाँ पर जून के हम देख लेते हैं। अगर यहाँ पर हम बात करें आठ जून को तो विश्व महासागरीय दिवस हम मनाते हैं। बारह जून को बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस मनाया जाता है। तेरह जून को अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस मनाते हैं। चौदह जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाते हैं। पंद्रह जून को विश्व पवन दिवस है। इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस है और तीस जून को यहाँ पर विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस जो है हमारे द्वारा यहाँ पर मनाया जाता है। तो ये जून माह के कुछ डेज जो कि आपको यहाँ पर याद रखने हैं। मई माह में हमने कौन कौन से डेज देखे हैं उनको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। तीन मई की बात करें विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हम मनाते हैं। आठ मई को रेड क्रॉस दिवस मनाते हैं। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस हम मनाते हैं। सत्रह मई को विश्व, विश्व दूरसंचार दिवस, 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस, 24 मई को राष्ट्रमंडल दिवस और 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस हमारे द्वारा मनाया जाता है। तो यह आपके जून और मई माह के कुछ डेज जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए है। आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs का पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस जिले की खुशबू को डबलिन में होने वाले पांच देशों के अंडर 23 टूर्नामेंट के लिए भारत की 20 सदस्यीय टीम में शामिल किया गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने आते हैं, उज्जैन, रतलाम, इंदौर या भोपाल। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर निकल कर आता है ऑप्शन डी, ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर राइट आंसर बनता है। भोपाल जिले की खुशबू को जो आपका यहाँ पर होने वाला टूर्नामेंट है, जो जिसमें कि भारत के 20 सदस्य जो है 20 खिलाड़ी आपके इसमें चयन हुए हैं और यह डबलिन में आपका आयोजित होगा। इसमें जो है भोपाल की खुशबू का चयन भी आपका हुआ है। तो देख लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो भोपाल के जहांगीराबाद की रहने वाली 20 साल की खुशबू ने हॉकी में पूरे देश का मान बढ़ाया है। उन्होंने आगामी 19 से 26 जून तक आयरलैंड के डबलिन में होने वाले पांच देशों के अंडर 23 टूर्नामेंट के लिए भारत की 20 सदस्यीय टीम में शामिल इनको आपका किया गया है। तो यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है, किस खेल से संबंधित है, तो यह आपकी जो है हॉकी से संबंधित है। साथ ही अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश के किस जिले से बिलोंग करती है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल जिले से यह आपकी यहाँ पर बिलोंग करती है। बात आई है भोपाल की, तो भोपाल से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आप देख लीजिए। अगर पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि हमारे देश में यानी कि भारत में पहली बार, भारत में पहली बार ट्रांसजेंडरों को जो प्रमाण पत्र है आपके कहाँ जारी किए गए थे, तो भोपाल शहर में ही जो है आपके जारी किए गए थे। तो ट्रांसजेंडरों को जो है आपका प्रमाण पत्र जारी करने वाला देश का पहला शहर कौन सा बना है, तो वो आपका भोपाल शहर यहाँ पर बना है। देश के पहले, देश का पहला सेलिंग स्कूल जो है आपका कहाँ पर ओपन हुआ है, तो वह भी जो है आपका भोपाल में ओपन किया गया था। भोपाल में इसको यहाँ पर खोला गया था। मध्य प्रदेश की वर्तमान में राजधानी क्या है, भोपाल है। राजधानी कब बनाया, 1956 में। जिला कब बना, उन्नीस सौ बहत्तर में आपका जिला बना। साथ ही एक जानकारी यहाँ पर और याद रखिएगा कि जो हमारे मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय है यानी कि मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है उसकी जो तीसरी खंडपीठ है वह आपकी कहाँ पर प्रस्तावित है, तो इसकी जो तीसरी खंडपीठ है वह आपके भोपाल में प्रस्तावित है। उसके अलावा यह आपका कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है वह आपका जबलपुर में स्थित है। उसकी दो खंडपीठ कहाँ पर है, तो एक आपकी इंदौर में है और दूसरी आपकी ग्वालियर में है। और तीसरी कहाँ पर प्रस्तावित है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल में आपकी प्रस्तावित है। देश की सबसे छोटी मस्जिद और देश की सबसे बड़ी मस्जिद दोनों की दोनों आपके भोपाल में स्थित है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान आपको भोपाल में देखने को मिलेगा। स्वच्छता रैंकिंग 2021 में भोपाल जो है आपका सातवें नंबर पर आया था। तो यह थी भोपाल से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि आपको यहाँ पर याद होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले की लड़कियों के आठ सदस्यीय रोवर रेंजर दल ने पिंडारी ग्लेशियर के चार चार हजार मीटर ऊंची चोटी पर तिरंगा लहराया है? चार ऑप्शन आपके सामने है यहाँ पर, उज्जैन जिले की, रतलाम जिले की, इंदौर जिले की या फिर श्योपुर जिले की। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। श्योपुर जिले के आठ सदस्यीय दल था लड़कियों का, उसने पिंडारी ग्लेशियर के 4000 मीटर ऊंची चोटी पर तिरंगा फहराया है। तो देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो भारत स्काउट गाइड जिला श्योपुर की लड़कियों के आठ सदस्यीय रोवर रेंजर दल दल ने पिंडारी ग्लेशियर के 4000 मीटर ऊंची चोटी पर तिरंगा फहराया है। यह टीम 10 दिन के बाद 3 जून को श्योपुर वापस लौटेगी। जिला कमिश्नर स्काउट राकेश शर्मा के निर्देशन में पिंडारी ग्लेशियर उत्तराखंड के लिए 10 दिन में 80 किलोमीटर ट्रेकिंग कर टास्क पूरा कर तिरंगा आपका लहराया। तो देखिए कहाँ की लड़कियों ने इस प्रकार का जो है आपका प्रदर्शन किया है। तो यह जो है आपके श्योपुर जिले की है, जो स्काउट गाइड है उनसे जो है यह अपना बिलोंग करती है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि पिंडारी ग्लेशियर जो है आपका कहाँ पर आता है? तो यह जो है भारत के उत्तराखंड राज्य में आपका स्थित है। तो यह भी हमें यहाँ पर याद रखना है। बात आई है यहाँ पर श्योपुर की, तो श्योपुर से जुड़ी एक महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर आपको याद रखनी है कि मध्य प्रदेश का एक नया राष्ट्रीय उद्यान जिसका नाम है आपका कुनो पालमपुर, कुनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका श्योपुर में ही स्थित है। और इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा आपका कब दिया गया? तो वर्ष 2018 में जो है इसको राष्ट्रीय उद्यान का आपका दर्जा भी दिया जाता है। तो यह भी जो है आपको यहाँ पर याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देखते हैं कि भोपाल रेल मंडल की पहली महिला एडीआरएम कौन बनी है? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, पूजा भाबर, रितु रावत, रश्मि दिवाकर या उमा राठौड़। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है option C Rashmi Diwakar Bhopal rail मंडल के पहले महिला एडीआरएम जो है आपकी बनी है। तो ऑप्शन थ्री रश्मि दिवाकर हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। भोपाल रेल मंडल की पहली महिला एडीआरएम रश्मि दिवाकर ने अपना कामकाज जो है संभाल लिया है। वहीं भारत में बात करें तो भारत में कुल 18 रेलवे जोन है और अड़सठ मंडल है। प्रत्येक मंडल में एक डीआरएम जो है आपका होता है, यानी कि जिसका फुल फॉर्म बनता है डिविजनल डिविजनल रेलवे मैनेजर जो है आपका यहाँ पर डीआरएम का फुल फॉर्म बनता है। जो डिविजनल डिविजनल रेलवे मैनेजर और डीआरएम जो होता है वह रेलवे का प्रशासनिक प्रमुख तथा कार्यकारी अधिकारी जो है आपका होता है। तो यहाँ पर भोपाल रेलवे मंडल की पहली महिला एडीआरएम जो है कौन बनी है? तो राइट आंसर आपका बनता है रश्मि दिवाकर को आपका यहाँ पर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के पहले बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म कू ऐप ने देश में अपना दूसरा कार्य का दूसरा कार्यालय कहाँ खोला है? चार ऑप्शन है आपके सामने, राजगढ़, रतलाम, छिंदवाड़ा या इंदौर। तो राइट आंसर आपका बनता है इसके द्वारा छिंदवाड़ा जिले में जो है अपना कार्य कार्यालय जो है यहाँ पर खोला गया है। तो देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो भारत के पहले बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म कू ऐप ने देश में अपना दूसरा कार्य कार्यालय जो है आपका खोला है। अब तक कर्नाटक स्थित बेंगलुरु मुख्यालय से ही नियंत्रित किए जाने वाले कू ऐप के देश में तेजी से बढ़ते दायरे और नए जुड़ते कर्मचारियों के चलते कंपनी ने अब मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में अपने नए कार्य का, कार्यालय का उद्घाटन जो है यहाँ पर आपका किया है। तो देखिए यह कू ऐप है जिसके बारे में आपने सुन रखा होगा। यह जो है एक बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। इससे जो है कई कई बड़े जो है आपके एक्टर हो गए, अभिनेता हो गए, नेता हो गए, वह जो है आपके इस ऐप से जुड़े हुए हैं। तो इसका जो पहला आपका जो कार्यालय था कहां पर है, तो वो कर्नाटक के बेंगलुरु में है। और इसने अपना दूसरा कार्य कार्यालय अपने देश में कहां पर खोला है, तो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिलों में जिले में इन्होंने जो है यह आपका खोला है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। बात आई है छिंदवाड़ा जिले की, तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आप देख लीजिए। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि जो छिंदवाड़ा है, अगर आपसे क्वेश्चन बनता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो वो आपका छिंदवाड़ा जिला है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो आपकी भारिया जनजाति है वह आपकी कहां पर निवास करती है, तो छिंदवाड़ा जिले के पातालकोट में, छिंदवाड़ा जिले के पातालकोट में यह जो है आपके निवास करती है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। साथ ही जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है उसका कुछ भाग जो है आपका छिंदवाड़ा जिले में स्थित है और कुछ भाग उसका सिवनी जिले में आपका स्थित है। उस राष्ट्रीय उद्यान को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। उसका नाम इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान कब किया गया, तो वर्ष 2002 में आपका किया गया। इसके पहले जो हमारे मध्य प्रदेश के जो नेता प्रतिपक्ष हुआ करते थे विधानसभा में कमलनाथ जी, वह जो है आपके कहां से विधायक निर्वाचित हुए थे हुए हैं, तो वह भी आपके छिंदवाड़ा से ही विधायक निर्वाचित हुए हैं। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए कल के करंट अफेयर्स का यहाँ पर हम एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि किस जिले के Prachi Yadav para world cup में पदक जीतने वाली देश की पहली खिलाड़ी बनी है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, उज्जैन, रतलाम, इंदौर या ग्वालियर। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी, ग्वालियर जिले के Prachi Yadav para world cup में कोई पदक जीतने वाले देश की पहली खिलाड़ी जो है आपके यहाँ पर बनी है। और इनके द्वारा यहाँ पर जो है आपका कौन सा पदक जीता है, तो इनके द्वारा यहाँ पर आपका कांस्य पदक जीता गया है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। साथ ही ग्वालियर से जुड़ी जानकारी कल आपको बताई थी कि यहाँ पर किलो का रत्न, यानी कि ग्वालियर के किलो को किलो का रत्न, पूर्व का जिब्राल्टर आपका इसको कहा जाता है। राजा सूरज सेन के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। आपके यहाँ पर कुछ विश्वविद्यालय स्थित है जिसमें कि रानी लक्ष्मीबाई विश्वविद्यालय जीवाजी विश्वविद्यालय, राजा मानसिंह तोमर विश्वविद्यालय आपके ग्वालियर में स्थित है। झांसी की रानी की जो समाधि है वह भी आपकी यहीं पर स्थित है। बैजू बावरा की समाधि यहीं पर है। मोहम्मद गौस का मकबरा जो है वह भी आपका ग्वालियर में स्थित है। तो यह ग्वालियर से जुड़ी जानकारी जो है आपको यहाँ पर याद रखनी है। वहीं देश का पहला दिव्यांग स्टेडियम आपका कहाँ पर बनेगा तो वह भी आपका ग्वालियर में ही बनेगा। कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर स्थित है तो वह आपका ग्वालियर में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं, वह है कि 27 से 29 मई झारखंड के रांची शहर में आयोजित प्रथम जूनियर महिला कुश्ती प्रतियोगिता रैंकिंग सीरीज में किस जिले की हंसाबेन राठौड़ ने मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हुए रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता है? तो राइट आंसर आपका बनता है हंसाबेन राठौड़ का जो संबंध है मध्य प्रदेश के इंदौर जिले से रखती है और इंदौर में कहां से बिलोंग करती है तो यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है देपालपुर, वहां से ये आपके बिलोंग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में कौन से स्थान पर रहा है? तो राइट आंसर आपका बनता है इसमें जो है हमारा मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर रहा है। इस ऑप्शन को आप यहाँ पर सही कर लीजिएगा, ऑप्शन बी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में इंदौर गौरव दिवस कब मनाया गया। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके सामने। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आता है इकतीस मई के, एक जून, उनतीस जून या फिर अट्ठाईस जून। तो इसका जो आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन है इकतीस मई को मध्य प्रदेश में इंदौर गौरव दिवस मनाया गया, क्योंकि इसी दिन अहिल्याबाई का जो जन्म है वह भी आपका हुआ था। तो देवी अहिल्या के जन्म दिवस पर जो है इंदौर गौरव दिवस भी आपका मनाया गया। तो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए प्रीवियस मंथ का जो मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स है उसका यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, नवंबर 2021 में न्यूजीलैंड के साथ होने वाले टी ट्वेंटी श्रृंखला में मध्य प्रदेश से किन खिलाड़ियों का चयन हुआ था? चार ऑप्शन है आवेश खान, वेंकटेश अय्यर, अवधेश प्रताप या ए और बी दोनों। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। आवेश खान और वेंकटेश अय्यर इन दोनों का जो है चयन आपका हुआ था, दोनों के दोनों आपके जो है मध्य प्रदेश के खिलाड़ी है, तो इनका नाम हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। साथ ही आईपीएल में भी आवेश खान और वेंकटेश अय्यर, आवेश खान अपनी गेंदबाजी के लिए और वेंकटेश अय्यर जो है अपने बल्लेबाजी के लिए आईपीएल में भी जो है ये आपके जाने गए थे, जाने जाते हैं और आईपीएल में भी जो है विभिन्न टीमों के द्वारा इनको आपका खरीदा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लाई जाने वाली हेरिटेज वाइन नीति किस फल से बनी शराब के व्यापार को आधिकारिक रूप प्रदान करती है? चार ऑप्शन है महुआ, सेवे, अंगूर या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है महुआ से बनी जो आपकी यहाँ पर शराब होगी, जिसे कि हेरिटेज वाइन नीति के रूप में जो है इसको लाया जाएगा। तो इसके अंतर्गत किस शराब को आधिकारिक रूप से जो है मान्यता आपके यहाँ पर दी गई है, तो वह हो गया आपके महुआ की शराब। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में Hindutva for the changing times नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? चार ऑप्शन है शिवराज सिंह चौहान, कमलनाथ, दिग्विजय सिंह या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। ऑप्शन है शिवराज सिंह जी चौहान के द्वारा जो है इस पुस्तक का विमोचन आपका किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? चार ऑप्शन है पंद्रह नवंबर, पंद्रह जनवरी, पंद्रह दिसंबर या फिर पंद्रह फरवरी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में आपका यहाँ पर मनाया जाएगा। तो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश में सिकल सेल मिशन का शुभारंभ कब से किया है? चार ऑप्शन है पंद्रह जनवरी, पंद्रह नवंबर, पंद्रह दिसंबर, पंद्रह फरवरी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी पंद्रह नवंबर, यानी कि जनजातीय गौरव दिवस जिस दिन मनाया जाएगा उसी दिन से मध्य प्रदेश में सिकल सेल मिशन का जो है शुभारंभ आपका हो चुका है। और किसने किया है? तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका शुभारंभ आपका किया गया था। चलिए कल का जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था उसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश में किन्नरों ने बच्चों को पौष्टिक भोजन देने के लिए किस जिले की आंगनवाड़ी को गोद लिया है? चार ऑप्शन है इंदौर, पन्ना, दमोह या जबलपुर। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन फोर्थ जबलपुर जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। जबलपुर जिले के आंगनवाड़ी को किन्नरों ने जो है आपका गोद लिया है। क्यों गोद लिया है? ताकि बच्चों को पौष्टिक भोजन जो है आपका यहाँ पर मिल सके। तो यह ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है वह है कि अबू धाबी में आयोजित एशियन सेलिंग चैंपियनशिप में खिलाड़ी नेहा ठाकुर ने कौन सा पदक जीता है? चार ऑप्शन है स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो भी राइट आंसर हो, जो भी सही जवाब हो, आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो साथियों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर का सेशन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि इस वीडियो की जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप तक पहुंचे। साथ ही अगर आप इसकी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो साथियों यह था आज के लिए बस इतना ही। मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।